biology के अंदर में ये पढ़ना है और ये नहीं पढ़ना है।
पेशेंस के साथ उन टॉपिक्स को भी जो आपने जिन पर मेहनत कर ली है एक बार तो उसे फिर से रिवाइज करें।
कि जो भी स्टडी कर रहे हैं उसको प्रैक्टिकल एस्पेक्ट के साथ बच्चों को कनेक्ट करना आना चाहिए।
लास्ट ईयर भी और इस साल भी क्वेश्चन आने की इससे पॉसिबिलिटी है। हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? nmc का न्यू अपडेटेड सिलेबस आ चुका है। होपफुली आप सभी ने उसको स्टडी भी कर लिया होगा। आ, इसमें कुछ टॉपिक्स ऐड हुए हैं और कुछ टॉपिक्स रिमूव हुए हैं, बट फिर भी हमारे मन में काफ़ी सारे कन्फ्यूज़न चल रहे हैं कि जो टॉपिक स्किप हुए हैं, जो टॉपिक रिमूव हुए हैं, उनको हमें टोटली छोड़ देना चाहिए या उनका कुछ पार्ट हमें स्टडी करना चाहिए, और अगर स्टडी करना चाहिए तो उसे किस लेवल तक हमें पढ़ना चाहिए। इन्हीं सभी बातों पर चर्चा के लिए, डिस्कशन के लिए आज हम आपके सामने उपस्थित हुए हैं। मैं मोहित चौरसिया और मेरे साथ हैं doctor Gaurav Maheshwari sir.
Thank you sir. जैसा कि मोहित सर आपने कहा कि हमें आज सिलेबस का डिस्कशन करना है, उसका पूरा अपन को चर्चा करनी है। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि सिलेबस का हमें अच्छे से मंथन करना है और इस मंथन से हम बहुत अच्छा कंक्लूजन निकालेंगे, साथ में इसको बोलते हैं कंक्लूजन या इसको बोलते हैं अमृत निकालेंगे। और ये जो कंक्लूजन अमृत निकलेगा, मैं डेफिनेटली कह सकता हूँ कि जो हमारे बच्चे हैं, जो हमारे बच्चे एग्जाम देने वाले हैं neet 2024 का, उनका फोकस बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि biology के अंदर में ये पढ़ना है और ये नहीं पढ़ना है। या फिर इस बात को कह सकते हैं कि उनके स्कोर करने के लिए कि बहुत ही एक मील का पत्थर साबित होगा। इस डिस्कशन के बाद उनकी एक मेडिकल कॉलेज के लिए एक अच्छी रैंक आने के चांसेस और बढ़ जाएंगे।
डेफिनेटली सर, हम उम्मीद करते हैं ये डिस्कशन बच्चों के लिए फ्रूटफुल रहे। इसी क्रम में मैं सर आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा कि एनसीईआरटी में क्या-क्या चेंजेस हुए हैं सिलेबस में, उसके बारे में बच्चों को थोड़ा डिटेल में बताएं।
तो मैं चाहूँगा कि जो फर्स्ट स्लाइड है वो दिखाई जाए बच्चों को। फर्स्ट स्लाइड में दिख रहा है कि बच्चों हम एनसीईआरटी के पेजेस की बात कर रहे हैं। तो जो पुरानी एनसीईआरटी है उसमें इलेवंथ की एनसीईआरटी के अंदर 346 पेजेस थे और जो ट्वेल्थ की एनसीईआरटी उसमें 286 पेजेस थे। अब हम प्रेजेंट एनसीईआरटी की बात करें, जो नई एनसीईआरटी आई है उसमें 251 पेजेस इलेवंथ की एनसीईआरटी में आ गए और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी में 227 पेजेस आ गए। अपन इसके अपन लेस होने की बात करें तो अप्रॉक्सीमेट 154 पेजेस कम हो चुके हैं। और उसको अपन परसेंटेज में निकालें तो अप्रॉक्सीमेट 25% पेजेस एनसीईआरटी के अंदर कम हो चुके हैं। पर बात बच्चों इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी के पेजेस कम हुए हैं, सिलेबस का पार्ट कुछ पार्ट कम हुआ है, मानता हूं मैं बात, पर बात बच्चों ये इंपॉर्टेंट है, कंपटीशन कम नहीं हुआ है। जो पार्ट कम हुआ है उसके अंदर हमें पास से ये कम पढ़ना है, पर हमें जो कम पढ़ना है उसे अच्छे से पढ़ना है, उसकी डीप स्टडी करनी है, जिससे हमारे सिलेक्शन के अंदर और मेडिकल कॉलेज के पहुंचने में कोई तरह की बाधा नहीं आए।
डेफिनेटली सर, पच्चीस परसेंट जो पेजेस कम हुए हैं, डेफिनेटली इसमें सिलेबस कम नहीं हुआ है, आपने बताया ओनली पेजेस कम हुए हैं। फिर भी ये आ, जो neet एस्पिरेंट हैं उनके लिए एक बहुत बड़ी राहत वाली खबर है, एक रिलैक्स फील कराने वाली खबर है।
इससे बच्चों को उम्मीद है खुशी भी मिली होगी। आ, इस साल nmc ने एक सही समय पर एक तो neet का डेट डिसाइड कर दिया, दूसरी बात जो सिलेबस में चेंजेस आए उसको भी सही समय पर बच्चों को उससे अवेयर कर पाए nmc वाले, ताकि बच्चे को तैयारी का पूरी समय मिल पाए। इसके लिए बिल्कुल, इसके लिए हम nmc को थैंक्स बोलते हैं।
डेफिनेटली हम nmc को धन्यवाद देते हैं इसके लिए।
आ, अब हम one by one topic wise, unit wise discussion करेंगे कि हमें किस यूनिट में क्या पढ़ना चाहिए और क्या नहीं पढ़ना चाहिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं unit number one, diversity in living world की। तो sir, diversity in living world में आप क्या बताना चाहेंगे बच्चों को?
जैसा कि आप स्लाइड देख रहे हैं, हमारी स्लाइड के अंदर दिख रहा होगा बच्चों आपको कि हमने कहीं जगह रेड कलर यूज़ किया है और ऐसे ही आगे की बात करें तो हम कहीं जगह ग्रीन कलर यूज़ करेंगे। रेड का मतलब सिंपली ये पार्ट सिलेबस के अंदर डिलीट हुआ है और साथ साथ में ग्रीन का मतलब ये पार्ट सिलेबस के अंदर लास्ट ईयर के सिलेबस के कंपेयर में इस बार ऐड हुआ है। और बच्चों ध्यान रखें, ये बात मैं कर रहा हूँ डिलीट हुआ है, पर पढ़ना है या नहीं पढ़ना है ये तो आज मोहित सर और मैं डिस्कस करेंगे, उसके कौन डिसाइड हुआ कि वो पढ़ना है कि नहीं पढ़ना है। तो हम पहले बात करते हैं फर्स्ट स्लाइड की, डाइवर्सिटी इन लिविंग वर्ल्ड। आप देख रहे हैं ध्यान से थ्री डोमेन ऑफ लाइफ, साथ में tools for study of taxonomy, museum, zoos, herbaria, botanical garden. ये रेड कलर से मतलब नए वाले सिलेबस में ये पार्ट डिलीट हुआ है। तो बच्चों ये पार्ट डिलीट हुआ है, मानता हूँ बात सही है, डिलीट हुआ है, सिलेबस में नहीं आया है, पर बात बच्चों पार्ट की करें तो ये बात बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है। आप शुरुआत से कहीं ना कहीं इसको पढ़ते हुए आ रहे हैं और इस पार्ट को छोड़ने का कोई मतलब बनता नहीं है। और साथ में ऐसे बात करें तो बच्चों आपको neet 2024 का एग्जाम देना है तो डेफिनेटली इस पार्ट को, ये फर्स्ट टॉपिक ही है, इस पार्ट को आपने अच्छे से पढ़ भी लिया होगा। तो मेरा कहना है बच्चों ये पार्ट पढ़ लिया होगा और इस पार्ट से कोई क्वेश्चन आ सकता है, क्योंकि एक पार्ट का एक टॉपिक का ही सब टॉपिक का पार्ट है, तो इसको आप नहीं छोड़ें, इसको आप पढ़ लें, ज़्यादा अच्छा रहेगा। मैं नेक्स्ट पार्ट पे आता हूँ। इसी स्लाइड के अंदर आपको दिख रहे होंगे आपको एंजियोस्पर्म का क्लासिफिकेशन अप टू क्लास और साथ में करेक्टरिस्टिक फीचर एंड एग्जांपल्स, ये भी आपको रेड कलर से दे रखा है। मतलब ये पार्ट भी सिलेबस से डिलीट हुआ है। पर बात बच्चों ये इंपॉर्टेंट है, ये जो पार्ट डिलीट हुआ है इसकी खास बात क्या है, ये पार्ट यहाँ से डिलीट हो गया है, पर आप लोग जानते हैं बच्चों ये ट्वेल्थ की जो मेन पार्ट है, आप जानते हैं sexual reproduction in flowering plant, उसका ये मेन कंटेंट है। तो कहीं ना कहीं इस पार्ट को एक तरह से एनसीईआरटी ने, nmc ने इसको रैशनलाइज किया है, इसको व्यवस्थित किया है, यहाँ से हटा दिया पर वहां से नहीं हटाया। तो अल्टीमेटली आपको यहाँ नहीं पढ़ना है और उसको वहां तो आपको पढ़ना ही है बच्चों। इसके साथ साथ इसमें एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, जो व्हाट इज लिविंग देख रहे हैं आप, उस व्हाट इज लिविंग को हमने ऑरेंज कलर से दिखा रखा है आपको। ये व्हाट इज लिविंग का आपने क्यों इंडिकेट कर रखा है, कहीं ना कहीं अलार्मिंग साइन है। इसलिए अलार्मिंग साइन है क्योंकि ये पार्ट आपकी सिलेबस के अंदर लिखा हुआ है, सिलेबस में दिया हुआ है पार्ट। पर ध्यान देने की बात यह है कि जो अभी नई एनसीईआरटी है उस वाले पार्ट से व्हाट इज लिविंग का जो कंटेंट है वो हटा दिया गया है, वो उस पार्ट में नहीं है। इसका मतलब बात ही इंपॉर्टेंट है कि एनसीईआरटी में नहीं है पर सिलेबस के अंदर लिखा हुआ है। इसका मतलब सिलेबस की इंपॉर्टेंस ज्यादा है बच्चों। एनसीईआरटी एक अलग बात है, बुक है, पर एनसीईआरटी का पार्ट में अपन अलग अलग स्टेट की बात करें, अलग बुक चलती है, पर सिलेबस इंपॉर्टेंट है। ये सिलेबस जो है ये नीट वाले बच्चों के लिए ही बताया गया है। तो व्हाट इज लिविंग लिखा हुआ है तो आपको जरूर से पढ़ना है। आपके एनसीईआरटी में नहीं है तो कहीं ना कहीं इसका कंटेंट आपको जो ALLEN का लिटरेचर है वहां मिल जाएगा, और साथ में जो ओल्ड एनसीईआरटी है वहां पर व्हाट इज लिविंग का पूरा कंटेंट दे रखा है। मेरी गाइडेंस ये है कि आप व्हाट इज लिविंग को भी आप अच्छे से पढ़ें। मतलब इस स्लाइड के अंदर अपन कह सकते हैं कि जो भी दे रखा है आपको बच्चों, आपको उसको अंदर पढ़ना है, आपको उसको छोड़ना नहीं है। एनजीओ पर आप वहां पढ़ ही रहेंगे ट्वेल्थ के अंदर, तो उसको भी आपको पढ़ना है। अब मैं चाहता हूं मोहित सर, अपन इसके आगे की बात करें तो आगे जो सेकंड यूनिट आ रही है structure organisation in animal and plants, इसमें आप बच्चों को क्या गाइड करना चाहेंगे?
तो बच्चों इसमें unit number two structural organisation in animal and plants, इसमें सबसे पहले हम प्लांट्स की बात करें। इसमें आपको कुछ एडिशन भी दिखा दिख रहा है और कुछ हमने जो ऑरेंज कलर से दिखाया है plant tissue and secondary growth. बच्चों सबसे पहले मैं इसी की बात करना चाहूँगा, प्लांट टिश्यू और सेकेंडरी ग्रोथ की। आ, ये ये दोनों ही टॉपिक्स, प्लांट टिश्यू भी और सेकेंडरी ग्रोथ भी, आपकी न्यू एनसीईआरटी में से कट हो चुके हैं, रिमूव हो चुके हैं, मतलब आपकी न्यू एनसीईआरटी में ये नहीं है, बट ओल्ड एनसीईआरटी में ये टॉपिक्स दिए हुए थे। प्लांट टिश्यू जो है meristematic tissue, complex tissue and permanent tissue के बारे में इसमें सब जानकारियाँ थी। ये प्लांट टिश्यू बेसिक नॉलेज है बॉटनी का, जो आगे आपके हर जगह काम आएगी, तो <coughs> आपको आगे पढ़ना पड़ेगा। इससे अच्छा है प्लांट टिश्यू को आप ओल्ड एनसीईआरटी से यहीं पर पढ़ लें, उसे हमें छोड़ना नहीं है। ध्यान रहे सिलेबस में नहीं है बट हमें ये पढ़ना है। इसी तरह से सेकेंडरी ग्रोथ की बात करें, सेकेंडरी ग्रोथ ओल्ड एनसीईआरटी में तो था बट न्यू एनसीईआरटी में नहीं है, फिर भी हम इसे पढ़ेंगे, चाहे ओल्ड एनसीईआरटी से ही पढ़ना पड़े, क्योंकि इसके क्वेश्चन पहले भी आते रहे। ये पहले भी मैं आपको बताना चाहूँगा कि सेकेंडरी ग्रोथ पहले भी सिलेबस में नहीं था और अब भी सिलेबस में नहीं है, बट पहले भी इससे क्वेश्चन आते रहे हैं, लास्ट ईयर भी और इस साल भी क्वेश्चन आने की इससे पॉसिबिलिटी है।
नहीं, इस बार तो इस वाले पार्ट से सर क्वेश्चन भी आया है सेकेंडरी ग्रोथ से।
यस सर, इससे क्वेश्चन आया था, इसलिए हम बच्चों को एडवाइस दे रहे हैं कि ये पार्ट प्लांट टिश्यू और सेकेंडरी ग्रोथ दोनों पढ़ के जाएं।
थैंक यू सर.
आ, इसी तरह से हमने इसी पार्ट में हमने ग्रीन कर रखा है फैमिलीज़ को, जिसमें फाइव फैमिलीज इंक्लूड की गई हैं, Malvaceae, Cruciferae, Leguminosae, Compositae and Gramineae. ये नया एडिशन हुआ है एनसीईआरटी में, या हम कह सकते हैं सिलेबस में। बच्चों जो आपकी न्यू एनसीईआरटी है उसमें केवल एक फैमिली दी हुई है, सोलेनेसी।
जबकि जो ओल्ड एनसीईआरटी थी उसमें थ्री फैमिलीज दी गई थी, लेकिन हम उस बात पे नहीं जाते हैं। हम सिर्फ ये ध्यान रखें कि जो आपकी एनसीईआरटी में एक फैमिली दी हुई है सोलेनेसी, वो तो करनी है, उसके अलावा भी ये जो नई फैमिलीज ऐड की गई हैं इनको भी आपको पढ़ना है। अब बात आती है कि ये जो फैमिली है इनका मटीरियल एनसीईआरटी में नहीं है, तो ये आप लोग कहाँ से पढ़ेंगे? तो बच्चों ये है कि ये जो मटीरियल है इसका लिटरेचर आपको आपके मॉड्यूल्स में मिल जाएगा और या फिर आपको इसके एक्स्ट्रा लिटरेचर आपको प्रोवाइड कराया जाएगा, इसके आवश्यकता अनुसार वीडियो भी प्रोवाइड कराए जाएंगे। आप ये मान सकते हैं इसके जो लिटरेचर है वो प्रिंट होने गया है, आपको मिलने ही वाला है।
Thank you sir. हाँ, मैं आगे डिस्कस करना चाहूँगा कि जो एनिमल टिश्यू की बात करें तो एनिमल टिश्यू जो पार्ट है ये पार्ट आपके सिलेबस के अंदर गिवन है, सिलेबस में दिया गया है। पर बात वही कह रहा हूँ आपसे कि अगेन एनसीईआरटी की बात करें, जो नई एनसीईआरटी है इस एनिमल टिश्यू का मैक्सिमम पार्ट एनसीईआरटी से डिलीट कर दिया गया है। पर मेरा मानना है बच्चों कि एनिमल टिश्यू ये एक बेसिक टॉपिक है। ये टॉपिक इस तरह का टॉपिक है कि जो पूरा सिस्टम का पार्ट है, जितने भी ह्यूमन फिजियोलॉजी के पार्ट हैं उसमें सब जगह इसका कनेक्शन मिलेगा। आप जानते हैं हर जगह एपिथेलियम की बात, जो टिश्यू की बात है, साथ साथ में नर्वस टिश्यू, मसल टिश्यूज, ये आपको हर जगह मिलेगा। तो कहीं ना कहीं बेसिक टॉपिक है, इस टॉपिक के लिंक से ही आप आगे का बेस स्ट्रॉन्ग करते हैं, आगे आप बढ़ पाते हैं। तो मेरा गाइडेंस ये कि एनिमल टिश्यू आपको जरूर से पढ़ना चाहिए। और वही बात मैं अगेन कहना चाहूँगा कि एनिमल टिश्यू कंटेंट आपकी नई एनसीईआरटी में नहीं है, तो कहीं ना कहीं लिटरेचर के अंदर और साथ साथ में जो ओल्ड एनसीईआरटी उसमें दिया गया है, इसको आप अच्छे से जरूर से पढ़े ही पढ़ें। इसके आगे बात करते हैं तो आप ध्यान से देखें, यहाँ पर, यहाँ पर लिखा हुआ है morphology, anatomy and function of different system, digestive, circulatory, respiratory, nervous and reproductive of an insect. अब इंसेक्ट की बात की है तो आप जानते हैं पहले ये बात की गई थी कॉकरोच के लिए, तो इंसेक्ट कॉकरोच की बात की गई तो कॉकरोच पढ़ना है आपको, और साथ साथ में फ्रॉग भी दिया गया है, फ्रॉग भी लिखा गया है, पहले ये ऐड नहीं था, अब आपको फ्रॉग ग्रीन कलर से लिखा है, मतलब फ्रॉग इसमें ऐड हो गया है। तो कहीं ना कहीं nmc के अंदर ये चाह रहे थे कि फ्रॉग भी सिलेबस के अंदर इंक्लूड हो, तो फ्रॉग भी ऐड किया गया। अब इसमें मैं ये कह सकता हूं कि अभी तो ये लिखा हुआ है, उससे ये लिखने से लग रहा है कि कॉकरोच और फ्रॉग हमें सेफर साइड चलने के लिए दोनों ही पढ़ने चाहिए। हाँ, मैं मान सकता हूं कि भविष्य में फ्यूचर के अंदर कोई nmc का इसमें कुछ अपडेट आया तो वहां पे हम चेंज कर सकते हैं, पर अभी सेफ साइड चलने के लिए आपको बच्चों कॉकरोच भी पढ़ना चाहिए और फ्रॉग भी पढ़ना चाहिए। इसके बाद मैं कहना चाहूँगा मोहित सर से कि अभी तक अपन जो बात कर रहे हैं, जितनी भी स्लाइड्स आई उस समय अपन ने कहा कि बच्चों पढ़ना चाहिए, पढ़ना चाहिए, पढ़ना चाहिए। क्या कुछ बच्चों को आप अच्छे न्यूज़ भी देंगे? क्या कुछ डिलीट भी हुआ है बच्चों को नहीं पढ़ने के लिए भी कहेंगे?
हाँ, तो इसमें बच्चों के लिए खुशखबरी है क्योंकि अभी तक हम सिर्फ एडिशन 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 ही कर रहे हैं, लेकिन प्लांट फिजियोलॉजी जो एक मेजर टॉपिक था neet का, उसका टू मेजर चैप्टर्स उसमें से डिलीट हुए हैं, रिमूव हुए हैं। ट्रांसपोर्ट इन प्लांट जैसा कि आप देख रहे हैं, इसे हमने रेड कलर से हाईलाइट किया हुआ है, और दूसरा मिनरल न्यूट्रिशन।
वैसे इलेवेंथ का टॉपिक है तो होपफुली आप लोग इस चैप्टर को पढ़ चुके होंगे जनरली इस समय तक, तो फिर भी हम इसको स्किप कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं रिवीजन के टाइम। हाँ, लेकिन इसमें फिर भी मैं ये बात बोलना चाहूँगा कि मिनरल एंड न्यूट्रिशन में जो नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म वाला पार्ट है, nitrogen cycle and nitrogen fixation वाला पार्ट, वो बच्चों को हम एडवाइस देते हैं कि वो ज़रूर से ज़रूर पढ़ के जाएं, क्योंकि इससे क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी सबसे ज़्यादा रहती है। इसके बाद इसी प्लांट फिजियोलॉजी में लास्ट में seed dormancy, vernalisation and photoperiod को भी रिमूव या डिलीट किया गया है। लेकिन ये छोटे-छोटे सब टॉपिक्स हैं, डेफिनेशंस हैं या हम कह सकते हैं टर्म्स हैं जो आगे आपके बहुत जगह काम आएंगी, तो इनको भी स्किप करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इन्हें भी आप रीडिंग तो कम से कम लगा के जाएं।
माता खुशी की खबर यह है कि बच्चों को ट्रांसपोर्ट इन प्लांट और मिनरल न्यूट्रिशन का मैक्सिमम पार्ट जो है बच्चों को नहीं पढ़ना है।
Yes.
बच्चों इसी बात में मैं आगे बढ़ता हूँ तो जो नेक्स्ट स्लाइड है ह्यूमन फिजियोलॉजी, इसमें बहुत ही अच्छी बात है जो डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन है ये पूरा रेड कलर से है, मतलब ये पार्ट पूरा डिलीट हो चुका है, इसको आपको नहीं पढ़ना है। हाँ ये बात सही है, टॉपिक बेसिक टॉपिक है, इसको कहीं ना कहीं आप पहले पढ़ भी चुके होंगे टेंथ तक, और अब भी आगे की बात करें कहीं ना कहीं इसको पढ़ भी लिया होगा, पर आप आगे की बात करें तो इसको अपन रिवीजन वाले पार्ट में नहीं लें, इसे नहीं पढ़ना है अपन को। अब इसकी अपन आगे डिस्कस करें तो नेक्स्ट जो पार्ट आ रहा है इसके अंदर एक बात ध्यान रखें कि जो जॉइंट्स वाला पार्ट है ना, इस जॉइंट्स वाले पार्ट के अंदर जो मसल्स का पार्ट है वहां पर एक बात लिखी हुई है relevant practical of practical syllabus, मतलब कहीं ना कहीं प्रैक्टिकल की इंपॉर्टेंस बढ़ी है। और ये बात हमने देखी कि फिजिक्स केमिस्ट्री के अंदर भी सिलेबस के अंदर कहीं ना कहीं प्रैक्टिकल के पार्ट को बार बार फोकस किया गया है, स्ट्रांगली लिखा गया है उसके अंदर। तो शायद अपन कह सकते हैं कि जो भी नई शिक्षा नीति आई है उसमें कहा भी गया है कि जो भी स्टडी कर रहे हैं उसको प्रैक्टिकल एस्पेक्ट के साथ बच्चों को कनेक्ट करना आना चाहिए। तो प्रैक्टिकल का इंपॉर्टेंस बढ़ रही है। और इसी बात में कहना चाहूँगा कि आपको प्रैक्टिकल पार्ट में स्टडी भी अच्छे से कर लेनी चाहिए। हम लोग भी आपको प्रैक्टिकल संबंधित जो भी लिटरेचर होगा, उसके जो वीडियोज होंगे और साथ में जो भी उसका थ्योरी का पार्ट होगा उसको समय समय पे आपको हम अपडेट कराते रहेंगे, उसको आपको देते रहेंगे।
एक्सरसाइज। मैं यही कहना चाहूँगा सर कि एक बड़े रिनाउंड इंस्टीट्यूट के साथ जुड़े होने के यही फ़ायदे होते हैं कि अगर कोई भी सिलेबस में चेंजेस आते हैं, पैटर्न में चेंजेस आते हैं, तो बड़े इंस्टीट्यूट उसे तुरंत अडॉप्ट कर लेते हैं और बच्चों को कहीं से कहीं तक कोई दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ता।
अब इसी बात में मैं आगे अपनी स्लाइड को कनेक्ट कंटिन्यू करना चाहूँगा। जो पार्ट है फिजियोलॉजी के अंदर रिफ्लेक्स एक्शन, सेंस ऑर्गन और साथ साथ में आई एंड ईयर की बात करें, sense organ, eye and ear, ये पार्ट इसको रेड कलर से कर रखा है। पर एक बात मेरी इंपॉर्टेंट है कि ये पार्ट जो है, ये पार्ट नर्वस सिस्टम का एक सब टॉपिक है, उसका एक पार्ट है और कहीं ना कहीं नर्वस सिस्टम के साथ बहुत ज़्यादा डीपली कनेक्टेड है। आप जानते हैं न्यूरॉन्स के ही पूरे पार्ट के अंदर उसमें आईज का पूरा पार्ट जो है वो नर्वस सिस्टम से ही मेनली एक्सटेंशन से बनता है और पूरा ये जो आई एंड ईयर है ये अपने नर्वस सिस्टम ब्रेन वाले पार्ट से कनेक्टेड है। तो मैं स्ट्रांगली रिकमेंड करना चाहूँगा कि आपको सेंस ऑर्गन नहीं छोड़ना चाहिए, रिफ्लेक्स सेक्शन भी आपको अच्छे से पढ़ लेना चाहिए। और एक बात मैंने सोचने का ये भी है कि जब किसी सब टॉपिक के अंदर कोई डिलीशन हुआ है तो उसके तब भी एग्जाम में आने के चांसेस रहेंगे। देखो बात समझना, टॉपिक का टॉपिक डिलीट हुआ है तो वो तो मान सकते हैं कि उस पर क्वेश्चन नहीं आएगा, पर कोई सब टॉपिक वाला पार्ट है तो उससे कहीं ना कहीं क्वेश्चन के आने के चांसेस रहेंगे, क्योंकि एग्जामिनर जो होते हैं वो कहीं मेनली टॉपिक को फोकस करते हैं, उसके सब टॉपिक को फोकस नहीं करते हैं।
तो
और कहीं ना कहीं सब टॉपिक वाला पार्ट है तो कहीं ना कहीं इसका मतलब ये भी कि वो टॉपिक के साथ कनेक्टेड है, और कनेक्टेड है तो जहां भी कनेक्शन वाले क्वेश्चंस बने, जहां भी आपके मैच द कॉलम बने, आपके स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन बने, तो वहां वाले पार्ट में इस वाले पार्ट से कुछ ना कुछ ऑप्शन ऐसा आ सकता है।
नहीं करते हैं, सही बात,
मैं स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा कि जहां भी सब टॉपिक का पार्ट आ रहा है उसे आप जरूर से पढ़ें।
बहुत सही बात बताई सर आपने इसके बारे में।
अब मैंने इलेवंथ की बात तो कर ली मोहित सर पूरी, इलेवंथ की बात तो हो चुकी है, अपन ट्वेल्थ पे चलते हैं।
अब हम ट्वेल्थ पर आते हैं। तो ट्वेल्थ में आपका जो यूनिट सिक्स है रिप्रोडक्शन की बात करते हैं हम। इसमें सबसे पहले रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म, तो आपका ये पूरा एक जो सब टॉपिक है रिमूव कर दिया गया है। वैसे भी ये जो टॉपिक है स्टार्टिंग का टॉपिक है, एक बेसिक टॉपिक है जिसको जिसका मोस्ट ऑफ पार्ट आप सब इलेवेंथ में भी पढ़ चुके हैं और कंटिन्यू कई बार इसको पढ़ते आए हैं, तो इसको आगे फ्यूचर में रिवाइज करने की इतनी कोई खास ज़रूरत नहीं है, यानी कि हम इसको स्किप कर सकते हैं,
मतलब रिप्रोडक्टिव जो पार्ट सिस्टम है उसको अपन स्किप कर सकते हैं।
कर सकते हैं।
अब मैं बात करता हूँ जेनेटिक्स एंड इवोल्यूशन। बच्चों ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो इस वाले पार्ट से कुछ ज़्यादा डिलीट किया भी नहीं है। एक पार्ट ये है कि प्रोटीन बायोसिंथेसिस वर्ड ऐड किया गया है, ग्रीन कलर से देखा मतलब ऐड किया गया है।
ऐड
और बेसिकली प्रोटीन बायोसिंथेसिस का मीनिंग जो है वो प्रोटीन सिंथेसिस से है, और वो आप जानते हैं जो ट्रांसलेशन का पार्ट है उसमें आप पढ़ते ही हैं। तो यहाँ पर आप मान सकते हैं इस स्लाइड में कोई चेंजेस नहीं हुआ है, जो आप पढ़ते हैं वो आप पढ़ ही रहे हैं पहले से। तो अपन आगे बढ़ते हैं इसके अंदर। नेक्स्ट पार्ट आ रहा है अपना biology एंड ह्यूमन वेलफेयर। यहाँ पर ध्यान देने की बात ये, यहाँ पर कुछ ग्रीन कलर से लिखा हुआ है डेंगू और चिकनगुनिया, इसके साथ साथ एक टोबैको अब्यूज, ये भी पार्ट एनसीईआरटी सॉरी सिलेबस के अंदर ऐड हुआ है।
टोबैको बीस
बात ध्यान देने की इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी में ये पार्ट नहीं दिया गया हुआ है, पर डेंगू, चिकनगुनिया और टोबैको अब्यूज ये आपके सिलेबस के अंदर दे रखा है।
दिया हुआ है,
बात अगेन मैं कहना चाहूँगा कि आपको जो भी लिटरेचर मिलता है, आपको एलन के लिटरेचर की बात करें और जो भी लिटरेचर मिलता है उस वाले पार्ट से इसको पढ़ना ही है। और हम लोग तो पहले से पढ़ा भी रहे हैं इसको, क्लासेस में कवर भी किया जा रहा है और साथ साथ में क्वेश्चंस भी कवर कर रहे हैं।
क्लासेस में कवर किया जाता है, बिल्कुल सही।
वैसे डेंगू, चिकनगुनिया अपन अभी प्रेजेंट सिनेरियो की बात करें तो ये पार्ट तो ऐसा है कि कॉमनली आपने कहीं ना कहीं इसको फील किया होगा, इसका इंटरेक्शन हुआ होगा कहीं ना कहीं आपसे, क्योंकि कहीं ना कहीं आपके आसपास के इलाके में, आपके आसपास के मोहल्ले में किसी न किसी बच्चों को किसी न किसी पार्ट में ये डिजीज हुई होगी, तो उसके बारे में आपको थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत आइडिया भी होगा इसके अंदर। अब इसके आगे बढ़ते हैं अपन, तो नेक्स्ट पार्ट जो है वो है इम्प्रूवमेंट इन फ्रूट प्रोडक्शन, या इसी को बोलते हैं strategy of enhancement in fruit production. इसमें दो पार्ट आते हैं, एक तो प्लांट के लिए आता है और एक एनिमल के लिए आता है। तो प्लांट अपन बोल देंगे प्लांट ब्रीडिंग, और या फिर बोल देंगे इसको अपन डोमेस्टिकेशन ऑफ प्लांट, और एक बोल देंगे डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल या एनिमल हस्बेंड्री। तो ये पार्ट रेड कलर से है, तो बच्चों अगेन अच्छी न्यूज़ है कि ये पार्ट डिलीट हो गया, ये पार्ट आपके सिलेबस से निकाल दिया गया, आपको उसको नहीं पढ़ना है।
रिमूव
बस में एक बात इंपॉर्टेंट है कि जो प्लांट ब्रीडिंग का पार्ट है जिसमें आपके लिखा हुआ है टिश्यू कल्चर, टिश्यू कल्चर की बात इंपॉर्टेंट इसलिए है, टिश्यू कल्चर को मैं तब भी आपको कहना चाहूँगा कि इसको आपको पढ़ना चाहिए, क्योंकि जो नेक्स्ट पार्ट है बायोटेक्नोलॉजी वाला पार्ट, उस बायोटेक्नोलॉजी वाले पार्ट के अंदर जो नेक्स्ट चैप्टर है वो आपको आगे वाले पार्ट में एनसीईआरटी में दिखेगा।
कल्चर
तो टिश्यू कल्चर का मैक्सिमम पार्ट उस बायोटेक्नोलॉजी वाले पार्ट में ऐड किया गया है।
मतलब टिश्यू कल्चर को वहाँ से पढ़ सकते हैं बच्चे बायोटेक वाले पार्ट से।
तो तो आई थिंक एनसीईआरटी में दिया गया है तो टिश्यू कल्चर को तो पढ़ना चाहिए। हाँ, जो बाकी इस स्लाइड के अंदर जो पार्ट है स्ट्रेटेजी के अंदर वो आप छोड़ सकते हैं, उसको आप नहीं पढ़ें। तो मोहित सर आप बताएं कि इकोलॉजी के अंदर क्या चेंजेस हुए हैं?
इकोलॉजी इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपके NEET के लिए, और इसमें जो फोर चैप्टर्स हैं, मैं चाहूँगा इसकी स्लाइड को स्टार्टिंग से शुरू करें अपन। आ, तो इसमें आप देखेंगे कि जो सबसे फर्स्ट चैप्टर था ऑर्गेनिज्म एंड एनवायरनमेंट, इसमें छोटे छोटे सब टॉपिक्स को अलग किया गया, रिमूव किया गया, जैसे हैबिटेट एंड निके। तो बच्चों हैबिटेट एंड निके सिर्फ डेफिनेशंस दी हुई हैं, और वैसे आप जानते हैं इकोसिस्टम भी हैबिटेट है, बायोस्फीयर ये पूरा अर्थ हैबिटेट है, तो इनकी डेफिनेशन तो डेफिनेटली आपको पता होनी चाहिए, निक क्या है, हैबिटेट क्या है। ऐसे पॉपुलेशन एंड इकोलॉजिकल एडप्टेशन, इनको भी आपको हंड्रेड परसेंट पढ़ना है, चाहे वो आ, इसमें इकोलॉजिकल एडप्टेशन में लाइट है, टेम्परेचर है या सॉइल है, इनसे रिलेटेड जो भी एडप्टेशन दिए हैं, क्योंकि ये ह्यूमन फिजियो से भी रिलेटेड है, एल्टीट्यूड सिकनेस से लेकर आप देखेंगे कि वाटर में रहने वाले हाइड्रोफाइट, जीरोफाइट्स और बाकी सभी प्लांट्स से रिलेटेड भी हैं, तो आपको ये पूरा इकोलॉजिकल एडप्टेशन पढ़ना है, इसको स्किप नहीं करना है। आ, इसी तरह से इकोसिस्टम में, इकोसिस्टम में भी इसके यूनिट्स एक बार देखें सर अपन। इकोसिस्टम जो सेकंड चैप्टर है इसमें डिलीट किया गया है nutrient cycle, carbon and phosphorus cycle. तो जब हम उधर नाइट्रोजन साइकिल को भी प्रेफरेंस कर रहे हैं तो इधर हम कार्बन एंड फास्फोरस साइकिल को भी पढ़ें। बहुत छोटे छोटे से टॉपिक्स हैं, मुश्किल से आपके पाँच पाँच मिनट में टॉपिक कवर हो जाते हैं और इनसे क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी भी बहुत ज़्यादा रहती है। ऐसे इकोलॉजिकल सक्सेशन, इकोलॉजिकल सक्सेशन में आ, इसमें रिमूव किया गया है, बट हमें इसको रिमूव नहीं करना है, सेफर साइड इसको पढ़ना है, क्योंकि इसके हेडिंग में इकोसिस्टम पैटर्न्स दिए हुए हैं, तो इकोसिस्टम पैटर्न्स में इकोलॉजिकल सक्सेशन भी इंक्लूड हो जाता है कि किस किस तरह से अलग अलग इकोसिस्टम डेवलप होते हैं, तो इसलिए सक्सेशन उसी का पार्ट है, तो हमें इसको पढ़ के जाना है। साथ में ecological services, carbon fixation, pollination, oxygen release, ये बहुत ही छोटे छोटे सब टॉपिक्स हैं, इनको जस्ट आपको रीड करना है। नेक्स्ट स्लाइड पर हम आना चाहेंगे एनवायरमेंटल इशू। इसमें एनवायरमेंटल इशू जो है चैप्टर पूरी तरह से रिमूव कर दिया गया है, तो इससे भी लगभग तीन या चार क्वेश्चन आपके आते थे, और आ, अच्छी बात ये थी कि वो क्वेश्चन एक बार पढ़ने के बाद भी आपके सॉल्व हो जाते थे, मतलब इन इस चैप्टर से आपके इजी मार्क्स आ जाते थे। बट कोई बात नहीं, ये अब डिलीट कर दिया गया है, तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, इसको पढ़ने की कोई नीड नहीं है। बट फिर भी मैं इसमें कहूँगा कि आप इसमें जैसे प्रोटोकॉल्स होते हैं, क्योटो प्रोटोकॉल है या मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है, ये सब प्रोटोकॉल्स एक बार आप देख के जाएं, ताकि जनरल नॉलेज से कि में इसके क्वेश्चन आ जाएं तो आप इनको सॉल्व कराएं। साथ में एक ग्रीन दिया हुआ है, सेक्रेड ग्रूव्स दिया हुआ है, तो ये हमेशा से हम पहले भी पढ़ते आ रहे थे, national park, sanctuary, sacred grove, in situ conservation का एग्जाम्पल, तो इसमें कुछ नया नहीं है, ये आपके एनसीईआरटी के सिलेबस का ही पार्ट है जो पहले भी था अब भी है, और इससे क्वेश्चन आते रहते हैं।
वैसे मोहित सर मेरा मानना ये है कि अभी इस समय प्रेजेंट सिनेरियो जो चल रहा है, हर जगह अपन देख रहे हैं कि एनवायरनमेंट की बात को तो बहुत ज़्यादा अवेयरनेस की बात की जा रही है, तो हर बच्चे को एनवायरनमेंट की नॉलेज तो होनी चाहिए।
सही बात होनी चाहिए।
तो ये जो पॉल्यूशन है ये सब हटा तो दिए, पर इसकी बेसिक नॉलेज बच्चों को होनी चाहिए।
हाँ, अगर आपने इसकी रीडिंग लगा ली है अगर, तो इसको ज़्यादा आपको रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपके माइंड में ये वैसे ही सेटल हो जाता है एक बार पढ़ने के बाद, क्योंकि अब बचपन से बच्चे एनवायरमेंटल साइंस पढ़ते आ रहे हैं, इसलिए बच्चों को इसमें कोई ख़ास दिक्कत नहीं आएगी। फिर भी हम कहेंगे कि टेंशन ना लें, आप इसको स्किप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं।
तो मोहित सर अपनी बात इलेवेंथ की भी हो चुकी है, ट्वेल्थ की भी हो चुकी है। आप बच्चों को मैंने बहुत जगह कहा है कि कुछ पढ़ना है, कुछ नहीं करना है, क्या करना है।
तो सर मैं यही आपसे सर पूछने ही वाला था कि एक समरी फॉर्म में अगर हम बताना चाहें कि क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है, तो उसको आप थोड़ा इसको एक समराइज करके बताएं।
तो मैं समराइज़ की भी एक पीपीटी बनाई है इसकी मैंने। तो biology क्लास इलेवन की बात करें तो मेन मेन बात कर रहा हूँ मैं, तो जो टॉपिक डिलीट हुए हैं तो ध्यान देने की बात है बच्चों, डाइजेशन एब्जॉर्प्शन डिलीट हुआ है, इसको आपको नहीं पढ़ना है। ट्रांसपोर्ट इन प्लांट डिलीट हुआ है, ये आपको नहीं पढ़ना है। जो मिनरल न्यूट्रिशन है इसके अंदर मोहित सर ने आपसे कहा कि जो नाइट्रोजन वाला पार्ट है उसे आपको पढ़ना है, बाकी पार्ट आपका डिलीट हो गया है।
वो पढ़
वैसे भी आप जानते हैं मिनरल की बात भी बहुत चैप्टर में होती है, तो वहाँ कुछ पढ़ रहे हैं मिनरल्स आप, पर जो मैक्सिमम पार्ट है मिनरल्स का डिलीट हो गया है। अब टॉपिक एडिट की बात करें, जैसा मोहित सर ने कहा आपसे, ये पांच फैमिलीज ऐड हुई है, मालवेसी, क्रूसीफेरी, लेग्यूमिनेसी, कंपोजिटी और ग्रेमिनी, ये तो ऐड हुई है, ये तो पढ़नी पढ़नी है।
लेग
और साथ साथ में पुरानी एनसीईआरटी के अंदर तीन फैमिलीज ऐड है, उसमें जो ऐड है उसमें आपके आप जानते हैं सोलेनेसी ऐड है उसके अंदर, उसमें आपकी लिलियसी ऐड है, उसके साथ साथ आपकी फेबेसी ऐड है।
साथ में सोलेनेसी
ये आपकी तीन फैमिली पुरानी एनसीईआरटी में ऐड है, और साथ में जो नई एनसीईआरटी है वहां ऐड है सोलेनेसी।
ऐड है, सोलेनेसी,
तो बच्चों को बड़ा कंफ्यूज सा किया गया फैमिलीज के अंदर और नए के अंदर नहीं।
सोलेनेसी पुराने में भी था और नए में भी है, तो वो तो पढ़ना ही है।
पर मैं ये कहना चाहूंगा कि बच्चों को ये पांच फैमिलीज तो पढ़नी पढ़नी है, और साथ साथ में मैं एक और स्ट्रांगली रिकमेंड करना चाहूंगा, वो आप बोल देंगे सोलेनेसी, क्योंकि वो पुरानी जो नई एनसीईआरटी है सोलेनेसी है इसके अंदर, तो ये हम्म, पढ़ लेना चाहिए।
सोलेनेसी उसमें भी है और नए में भी है, जबकि सिलेबस में नहीं है बट एनसीईआरटी में, इसलिए हम रिकमेंड करेंगे कि पढ़ लेनी चाहिए,
तो ये छह फैमिलीज मोटी मोटे फॉर्म पे, और थोड़ा बहुत जो लिलियसी वाला पार्ट है उसको भी देख सकें तो देख लें।
उसके ब्रीफ नॉलेज तो रखनी चाहिए।
हाँ, थोड़ी बहुत नॉलेज तो रखनी चाहिए उसकी भी। हाँ, पर थोड़ा सा बात ये कि ये चैप्टर बच्चों को रटने वाला चैप्टर है, बच्चों को याद करना पड़ता है, तो थोड़ा सा बच्चों के लिए पैनिक होगा, पर बच्चों को पढ़ना पड़ेगा क्योंकि एनसीईआरटी में दे।
हम इसके हम इसके चार्ट्स हो गया बच्चों को जल्दी अवेलेबल करवा देंगे और वीडियोस भी अवेलेबल कराएंगे।
हाँ, एक समराइज फॉर्म में चार्ट बना रहे हैं इसका बंद, और बच्चों को बहुत जल्दी मिल जाएगा। साथ साथ में फ्रॉग भी बच्चों पढ़ना है, क्योंकि फ्रॉग स्पेशली जो एनसीईआरटी का पार्ट है उसके अंदर भी दे रखा है और सिलेबस के अंदर भी आप अभी तो माने कि अभी तो ऐड हुआ है। तो ये तो बात हुई इलेवंथ की, अपन चलते हैं अब ट्वेल्थ पर।
और कॉकरोच छोड़ना नहीं है,
छोड़ना नहीं, कॉकरोच भी पढ़ना है बच्चों, सही बात है।
आप ट्वेल्थ की बात करते हैं, ट्वेल्थ में रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म डिलीट हुआ है, मोहित सर ने बताया आपको कि नहीं पढ़ना है। Strategy for enhancement in fruit production, plant breeding, animal breeding, ये आपको नहीं पढ़नी, पर ध्यान रखना है आगे बच्चों। प्लांट ब्रीडिंग में टिश्यू कल्चर आपको दे रखा है बायोटेक्नोलॉजी के अंदर नई एनसीईआरटी में, तो वहां से आपको पढ़ना है।
पढ़ लेना,
और जो एनवायरमेंटल इशू है, मोहित सर ने बताया आपको भी कि वो डिलीट हुआ है, वो आपको नहीं पढ़ना है।
प्रोटोकॉल्स नहीं पढ़ना,
तो बच्चों ऐसे मोटी मोटी बात हो गई अपनी कि क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, डिटेल में डिस्कस भी हो गया है, बहुत कुछ आपको साफ साफ क्लियर हो गया होगा कि biology के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है पता पड़ गया होगा। और ऐसे ही बहुत जल्दी आपके पास फिजिक्स केमिस्ट्री के भी इस तरह से डीप एनालिसिस वाले वीडियो आपको मिल जाएंगे, उससे पता पड़ जाएगा फिजिक्स केमिस्ट्री में आपको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। और बच्चों मैं एक बात कहना चाहूँगा, एक बात मेरे सामने चल रही है, डिस्कशन की बात है मोहित सर, कि बच्चों को बता दिया अपन ने क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, पर एक बात ये इंपॉर्टेंट है कि थोड़ी बहुत अपन डिफॉल्ट की बात करें, कुछ फॉल्ट हो जाए, कुछ दिक्कत आ जाए, तो जैसे मान लो एग्जामिनर है, एग्जामिनर की एक पार्ट में गलती हो सकती है कुछ भी, तो मान लो फिजिक्स के अंदर, केमिस्ट्री के अंदर, बॉटनी के अंदर, जूलॉजी के अंदर, मान लो गलती से एक क्वेश्चन ऐसा आ गया जो आपके ओल्ड पार्ट के सिलेबस में था और नए पार्ट के सिलेबस में नहीं था, तो चार क्वेश्चन ऐसे आने के चांसेस, वो बोल रहा हूँ मिनिमम रिस्क पर तो आ सकता है, तो चार क्वेश्चन आ सकते हैं।
बिल्कुल, और न्यू में नहीं, ओके, बिल्कुल सही
तो इस तरह से मान लो चार क्वेश्चन बच्चों को नहीं आ रहे हैं, तो एक तरह से उसके बीस मार्क्स जा रहे हैं,
जा रहे हैं। और जो बच्चे 720 आउट ऑफ 720 लाने की उम्मीद कर रहे हैं तो उनको तो लगभग नुकसान हो सकता है,
नुकसान हो सकता है। और जिसमें जिसके मान लो सात सौ आ रहे थे तो वो सात सौ बीस आते आ जाते हैं, तो सात सौ ही आएंगे उसके। पर इसकी बात हम उल्टा भी कर लें, मान लो किसी बच्चे के छह सौ आ रहे थे तो उसके पाँच सौ अस्सी आएंगे, फाइव एटी आएंगे।
सिलेक्शन रुक सकता है
सिलेक्शन राजस्थान वाले केस में तो उसकी आप पार्ट में करियर में उसमें रुक सकता है सिलेक्शन। तो कहीं ना कहीं मेरे को ये कंक्लूजन लग रहा है कि यदि बच्चे पढ़ चुके हैं सब कुछ, बच्चे पढ़ाई कर चुके हैं अच्छे से, तो ज़्यादा अच्छा उसको रिवाइज कर लें, क्योंकि ज़्यादा ज़्यादा पढ़ने में नुकसान नहीं है, पर कुछ कम पढ़ने में नुकसान हो सकता है।
थोड़ा ज़्यादा, बिल्कुल सही बात।
तो मेरी गाइडेंस ये कि बच्चों ज़्यादा पढ़ने से कभी नुकसान नहीं होगा, थोड़ा आप फोकस करेंगे, थोड़ा आप पढ़ चुके हैं उसको रिवाइज करेंगे तो फायदे होगा। तभी मैं स्ट्रांगली कहा क्या कहना चाहूँगा कि जो हमने समरी बताया वो आप छोड़ सकते हैं बच्चों।
ठीक है बच्चों, तो ये एडवाइस आपके बहुत काम की है कि थोड़ा ज़्यादा पढ़ने से कोई नुकसान नहीं होगा। तो पेशेंस के साथ उन टॉपिक्स को भी जो आपने जिन पे मेहनत कर ली है एक बार, तो उसे फिर से रिवाइज़ करें, उसमें कोई हर्ज नहीं है। तो बच्चों आज का डिस्कशन जो है होपफुली आपके लिए फ्रूटफुल रहा होगा, इससे आपके माइंड के बहुत सारे कन्फ्यूजन्स दूर हुए होंगे। इसी तरह से हम आगे फ्यूचर में भी आपसे अपडेट्स लेकर आते रहेंगे, आपसे मिलते रहेंगे। तब तक के लिए ऑल द बेस्ट बच्चों।
All the best.